Introduction to computer. Computer की परिभाषा क्या है, हम कंप्यूटर को किस तरह से समझ सकते हैं कि कंप्यूटर किस तरह से वर्क करता है, उसका कार्य क्या है। तो कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस मशीन है। कंप्यूटर जो है एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस मशीन के जैसा है जो यूज़र से डाटा रिसीव करके अर्थमेटिक लॉजिक प्रोसेस करके यूज़र द्वारा चाहे गए रिज़ल्ट को देता है। आप गूगल पर सर्च करते हैं तो क्या है कि अर्थमेटिक लॉजिक प्रोसेस करके आपको तुरंत रिज़ल्ट जो है प्रोवाइड कर देता है। कंप्यूटर का यही कार्य होता है, ये कंप्यूटर का डेफिनेशन है। अब देखते हैं कंप्यूटर के फंक्शन क्या है। तो फंक्शन ऑफ कंप्यूटर, तो फर्स्ट होता है सिस्टम यूनिट। तो सिस्टम यूनिट में दो यूनिट होते हैं, इनपुट यूनिट। इनपुट यूनिट वे यूनिट होते हैं जो कंप्यूटर में कोई भी डाटा को इनपुट करता है। एग्जाम्पल के लिए कीबोर्ड, माउस, जैसे माउस में हम लेफ्ट राइट करते हैं, लाइट पेन, इसको हम मॉनिटर पर लिख सकते हैं, स्कैनर हो गए, स्कैन करने का काम करता हूँ, माइक जो है वॉइस ओवर का काम करता है। ये है इनपुट यूनिट। अब आउटपुट यूनिट क्या है, जब कंप्यूटर कोई भी डाटा को प्रोसेस करता है तो यूज़र को रिज़ल्ट को देने के लिए आउटपुट यूनिट का उपयोग करते हैं। जैसे हम कुछ भी चीज़ सर्च किए, वो हमें रिज़ल्ट देता है जो हमने सर्च किए, चाहे गए रिज़ल्ट को प्रोवाइड करता है, वो ही कहलाता है आउटपुट यूनिट। एग्जाम्पल क्या है, स्पीकर, मॉनिटर, प्रिंटर, प्रोजेक्टर या प्लॉटर। और उसके बाद होता है कंट्रोल यूनिट। अब कंट्रोल यूनिट वे यूनिट होते हैं जो कंप्यूटर के सभी यूनिट को कंट्रोल करता है, और जो कंट्रोल यूनिट में आते हैं वो हैं इनपुट यूनिट, आउटपुट यूनिट और ए एल यू मतलब कि अर्थ लॉजिक यूनिट। अब अर्थमेटिकल लॉजिक यूनिट क्या है, ए एल यू यानी कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट में सभी arithmetic calculation, addition, subtraction, multiplication यानी कि जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग जो होता है वो अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट में आता है। लॉजिक कैलकुलेशन जैसे इक्वल हो गया, लेस देन हो गया, ग्रेटर देन हो गया। A L U electronic circuit से मिलकर बना होता है, जो कि हमारा अर्थमेटिकल लॉजिक यूनिट होते हैं वो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट से मिलकर बना होता है। फाइव देखते हैं मेमोरी यूनिट। अब मेमोरी यूनिट क्या है, मेमोरी यूनिट वे यूनिट होते हैं जहां पर कंप्यूटर डाटा को स्टोर करता है। जैसे कि हम अपने कोई भी फाइल हो गया, वीडियो हो गया, ऑडियो हो गया या फ़ोटोज़ हो गया, उसको हम कंप्यूटर पर जहां पर स्टोर करके रखते हैं उसे मेमोरी यूनिट कहते हैं। और मेमोरी यूनिट को दो मेमोरी यूनिट जो हैं वो दो प्रकार के होते हैं। फर्स्ट होता है प्राइमरी मेमोरी, सेकंड होता है सेकेंडरी मेमोरी। तो दोनों को हम डिवाइड करके आपको बताते हैं। फर्स्ट है प्राइमरी मेमोरी। तो प्राइमरी मेमोरी क्या होता है, प्राइमरी मेमोरी वे मेमोरी होते हैं जिसमें कोई भी प्रोग्राम या एप्लीकेशन जो है रन होता है। एग्जाम्पल रैम और रोम। रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी और रोम का रीड ओनली मेमोरी, और इनका भी पार्ट में डिवाइड है ये भी। अब सेकंड देखते हैं सेकेंडरी मेमोरी। तो सेकेंडरी मेमोरी यूनिट वे यूनिट होते हैं जिसमें कंप्यूटर डाटा को या इंफॉर्मेशन को परमानेंटली हमेशा के लिए स्टोर किया जाता है। इसमें जो डाटा रहता है वो हमेशा के लिए स्टोर रहेगा। अगर आप H D D hard disk drive में रख दोगे, F D D file disk drive, C D compact disc, D V D digital versatile disc या पेन ड्राइव में, तो वो क्या है कि हमेशा के लिए आपका डाटा जो है स्टोर रहेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और जो आपके दोस्त होंगे वो कंप्यूटर से रिलेटेड जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो का लिंक शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और जो बाकी रैम और रोम का है और जितने भी हैं उनका मैं आगे का जो उनका और प्रोसेस है, जैसे कि रैम में प्रोम है, ई प्रोम है, डबल ई प्रोम है और रोम का भी सब पार्ट में डिवाइडेड है, उनका भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा। तो कंप्यूटर से जुड़ी जितनी भी जानकारी आपको चाहिए मेरे चैनल पर आप लोगों को मिलेगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना।